भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेशाध्यक्ष राकेश कुमार बबली ने हमीरपुर में पत्रकार वार्ता में कहा कि कुछ राष्ट्र विरोधी ताकतें अपने हितों को अमलीजामा पहनाने के लिए किसानों को बरगलाने का काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि आगामी दिनों में 15 किसान प्रहरी पूरे प्रदेश भर में तैनात किए जाएंगे तो किसानों की समस्याओं और विषयों को सरकार तक पहुंचाने का काम करेंगे। उन्होंने कहा कि किसान मोर्चा पूरे प्रदेश में किसानों को पत्रक के माध्यम से तीनों विधेयकों की जानकारी दे रहा है तो किसानों के हस्ताक्षर भी करवाए जा रहे हैं, जिसे राज्यपाल के माध्यम से पीएम मोदी को भेजा जाएगा। किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष राकेश बबली ने दुख जताते हुए कहा कि आज मंच से किसानों की बात कर रहे लोगों ने कभी किसान और कृषि के लिए कोई परिवर्तन नहीं किया है। उन्होंने कहा कि हिमाचल प्रदेश का सारा किसान व बागवान वर्ग पीएम मोदी के नेतृत्व में विश्वास रखता है और तीन लाख किसान और बागवानों के हस्ताक्षर करवाकर राज्यपाल के माध्यम से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भेजा जाएगा। साथ में पीएम मोदी का धन्यवाद भी किया जाएगा कि किसान के हितों के लिए ये फैसला लिया है जो कि स्वागत योग्य है।
हिमाचल प्रदेश का सारा किसान और बागबान मात्र कुछ छुटपुट बातें छोड़ दें तो सारा किसान और बागबान नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में विश्वास करते हुए और ऐसी कृषि और किसान की विकास नीतियों के लिए उनके साथ हैं। और हम तीन लाख किसानों के हस्ताक्षर और बागबानों के हमारे साथ में शिमला था, तो बहुत से ऐसे मंडियों के जो हमारे बड़े कार्यकर्ता थे, हमारे बड़े बागबान थे, ऐसे सभी कार्यकर्ताओं ने विश्वास जताया है। और ये जो हम तीन लाख किसानों के हस्ताक्षर करवा के राज्यपाल के माध्यम से प्रधानमंत्री जी को भेजेंगे, उनका धन्यवाद करेंगे कि इस तरह का फैसला कृषि और किसान के विकास के लिए लिया है।
किसान सम्मान निधि में दोषी पाए जाने वाले अधिकारियों के खिलाफ राकेश बबली ने कहा कि इस मामले में कोई खामी आती है या दुरुपयोग करता है तो इस मामले में कार्रवाई होनी चाहिए। इसके लिए लिखित तौर पर प्रदेश किसान मोर्चा ने मांग की है कि इस मामले में कार्रवाई की जाए।
किसान आंदोलन चल रहा है, उस विषय को लेकर भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चा की भूमिका और वर्तमान स्थिति में आंदोलन की जो मांगें थी उस विषय को लेकर पूरे देश के अंदर जन जागरण अभियान भारतीय जनता पार्टी किसान मोर्चा ने शुरू किया है। वर्तमान में भी जो देश के प्रधानमंत्री हैं उनकी नीति और नीयत दोनों स्पष्ट रूप से कृषि और देश के किसान के विकास के लिए पहली बार देश को ऐसा नेतृत्व मिला जिसने देश के सबसे गरीब 10 करोड़ किसानों के खाते में किसान सम्मान निधि के नाते अभी तक पचानवे हजार करोड़ की राशि ऐसे गरीब किसानों के खाते में गई है जो कभी 500 रुपए के लिए आत्महत्या करता था देश का किसान। आज बड़ा दुखद विषय है कि जो लोग आज मंच पर वहां बात कर रहे हैं किसानों की, लेफ्टिस्ट जिनकी लंबा समय बंगाल में सत्ता रही, उन्होंने आज तक कोई परिवर्तन कृषि और किसान के लिए नहीं किया।
हिमाचल प्रदेश का सारा किसान और बागबान मात्र कुछ छुटपुट बातें छोड़ दें तो सारा किसान और बागबान नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में विश्वास करते हुए और ऐसी कृषि और किसान की विकास नीतियों के लिए उनके साथ हैं। और हम तीन लाख किसानों के हस्ताक्षर और बागबानों के हमारे साथ में शिमला था, तो बहुत से ऐसे मंडियों के जो हमारे बड़े कार्यकर्ता थे, हमारे बड़े बागबान थे, ऐसे सभी कार्यकर्ताओं ने विश्वास जताया है। और ये जो हम तीन लाख किसानों के हस्ताक्षर करवा के राज्यपाल के माध्यम से प्रधानमंत्री जी को भेजेंगे, उनका धन्यवाद करेंगे कि इस तरह का फैसला कृषि और किसान के विकास के लिए लिया है।